गुड मॉर्निंग एवरीवन बच्चों, आज हम हिंदी पाठ्य पुस्तक में लेसन आठ, स्वच्छता सर्वोपरि के बारे में पढ़ेंगे। आज हम स्वच्छता के महत्व के बारे में पढ़ेंगे। स्वच्छता मानव समाज का एक आवश्यक गुण है। यह सुखी एवं स्वस्थ जीवन की आधारशिला है। बिना साफ सफाई के कोई भी कार्य या सजावट सुंदर नहीं लग सकता। स्वच्छता हमारे जीवन की प्रथम प्राथमिकता है, क्योंकि गंदगी हमारी आसपास के वातावरण और जीवन को नकारात्मक रूप से प्रभावित करती है। गांधी जी का सपना भी था स्वच्छ भारत का, जिसके संदर्भ में गांधी जी ने कहा था कि स्वच्छता स्वतंत्रता से भी ज़्यादा ज़रूरी है। स्वच्छता भारत के सभी नागरिकों की एक सामाजिक ज़िम्मेदारी भी बनती है। तो बच्चों, चलिए आज हम पाठ पढ़ना शुरू करते हैं। यह पाठ एक वार्तालाप के रूप में है। वार्तालाप यानी कि बातचीत। सबसे पहले हम इस पाठ के पात्रों के बारे में पढ़ेंगे। पात्र में है विद्यार्थी, जिनके नाम है संयम, सलोनी, भाविक, भव्या, स्नेहा, कार्तिक और अध्यापक और प्रधानाचार्य भी इस पात्र में हैं। तो चलिए हम पाठ को पढ़ना शुरू करते हैं। सबसे पहले कक्षा के सभी छात्र अपने अपने स्थान पर बैठे हैं। बच्चे काफ़ी उत्साहित हैं क्योंकि अध्यापक उन्हें कुछ बताने वाले हैं। वह बता रहे हैं कि कल हमारे विद्यालय का स्थापना दिवस है। सभी बच्चे खुश होके हाँ सर। उन्होंने कहा, हर बार की तरह इस बार भी हम यह दिन मनाएँगे, लेकिन कुछ अलग हटके। संयम ने पूछा, तो क्या इस बार सांस्कृतिक संध्या नहीं होगी? सांस्कृतिक संध्या यानी कि शाम के समय किए गए कुछ सांस्कृतिक कार्यक्रम, कल्चरल प्रोग्राम, एक्टिविटी, ये सांस्कृतिक संध्या कही जाती है, जिसमें बच्चे अपनी पसंद से अपनी संस्कृति के द्वारा चुनी हुई चीज़ों का प्रदर्शन करते हैं। अध्यापक ने कहा, होगी, लेकिन कुछ दिनों के बाद होगी और उसमें भाग लेने के लिए विद्यार्थियों का चयन अलग तरीके से होगा। कैसे होगा? उन्होंने बताया कि हर विद्यार्थी अपनी अपनी कक्षा को सजाएँगे और जिन बच्चों का योगदान प्रधानाचार्य जी को सबसे अच्छा लगेगा, उन्हीं को वह कार्यक्रम में भाग लेने के लिए चुनेंगे। सारे बच्चे बहुत उत्साहित होकर कहते हैं कि यह तो बहुत अच्छा तरीका है। सलोनी ने भी कहा कि हाँ सर, बच्चों को कुछ अलग दिखाने का, कुछ कर दिखाने का मौका मिलेगा। इसके बाद अध्यापक ने पूछा, बारी बारी से बताइए कि कौन क्या कर सकता है। स्नेहा ने कहा कि मैं पुष्प गुच्छ बनाकर लाऊँगी, यानी कि गुलदस्ता या बुके।
और मेज़ पर सजा दूँगी। मेरी मम्मी ने मुझे इकेबाना से घर सजाना सिखाया है। भाविक ने कहा, सर, मैं रंगीन कागज़ से सुंदर कलाकृतियाँ बनाऊँगा और पूरी कक्षा में लटका दूँगा। संयम ने कहा, मैं कक्षा की दीवारों पर चिपकाने के लिए कुछ आकर्षक और ज्ञानवर्धक पोस्टर बनाऊँगा। आप देखेंगे उनसे हमारी कक्षा का रूप ही बदल जाएगा। सलोनी ने कहा कि मैं कक्षा के सामने बरामदे में सुंदर रंगोली बनाऊँगी और रंगोली बनाना वैसे भी शुभ माना जाता है। इसी समय कार्तिक कक्षा में प्रवेश करता है। अध्यापक ने पूछा, इतनी देर से तुम कहाँ थे? तो कार्तिक ने जवाब दिया कि मैं दूसरी कक्षा में गया था क्योंकि मेरा छोटा भाई बहुत रो रहा था और इसीलिए उसके अध्यापक जी ने मुझे बुलाया था। अध्यापक ने कहा तो आप सब अपना अपना काम अच्छे से करेंगे। कार्तिक, तुम देर से आए हो, मित्रों से मिलकर काम के बारे में समझ लेना कि कल क्या क्या करना है और कैसे कैसे करना है। अगला दृश्य है अगले दिन का। कक्षा खूब सजी हुई है, साफ सुथरी है, सभी बच्चे अपने अपने स्थान पर बैठे हैं और अध्यापक का प्रधानाचार्य के साथ प्रवेश होता है और वो सारे क्लास को देखते हुए आते हैं कि किसकी कक्षा सबसे ज़्यादा सजी हुई और साफ सुथरी है। प्रधानाचार्य ने कहा कि तुम सबने तो कक्षा का रूप ही बदल दिया, तुम सबने कमाल की सजावट की है और ऐसा लगता है कि तुम्हारी ही कक्षा प्रथम आएगी। उन्होंने पूछा, बताइए इस सज्जा में किसका क्या योगदान है? स्नेहा ने कहा कि मैंने पुष्प सज्जा बनाया है क्योंकि यह कला मेरी माँ ने सिखाई थी। संयम ने कहा, मैंने पोस्टर प्रतियोगिता में प्रथम आया हूँ और ये पोस्टर मैंने बनाए हैं। भाविक ने कहा कि मैंने हॉबी क्लासेस में सीखे थे कागज़ के झाड़ फानूस और वही बना के मैंने पूरी कक्षा में लगाए हैं। सलोनी ने कहा, मैंने रंगोली बनाई है जो कि आपने पहले ही देख लिया है। अभी कार्तिक का आना बाकी था, बहुत ही उदास और शांत बैठा था। प्रधानाचार्य ने पूछा, क्यों कार्तिक, आपने कुछ नहीं किया? उसने कहा, नहीं सर, मुझे क्षमा कीजिए, इस कक्षा को सजाने में मेरा कोई योगदान नहीं है। मैंने बस दोस्तों की मदद की है और पूरे कक्षा की सफाई की है। दीवारें, फर्श, श्यामपट्ट और सभी बेंचों को मैंने चमकाया है। जो भी गंदगी इधर उधर बिखरी थी, फूल, कागज़ के टुकड़े, रंग, मैंने उसे उठाकर कूड़ेदान में डाल दिया। प्रधानाचार्य ने कहा, कार्तिक तुम यहाँ आओ और तुम नहीं जानते शायद कि तुमने ही कक्षा की सजावट का सबसे महत्वपूर्ण काम किया है, क्योंकि ऊपरी सजावट कितनी भी सुंदर क्यों ना हो, जब तक जगह साफ सुथरी नहीं होगी तब तक उसे सुंदर नहीं कहा जा सकता। इसीलिए स्वच्छता का स्थान सबसे महत्वपूर्ण और सबसे ऊपर है। सफाई से साधारण सी वस्तु भी सुंदर दिखने लगती है। अगर इस कक्षा में चारों ओर गंदगी होती तो क्या यह कक्षा सुंदर होती?
आगे प्रधानाचार्य ने कहा, आप समझ सकते हैं कि आज की बाजी किसने जीती? सभी बच्चों ने कहा, हाँ, कार्तिक ने। इस तरह से उन्होंने कहा, कार्तिक के साथ तुम सबने भी सुंदर काम किया है, इसीलिए तुम सभी कार्यक्रम में भाग ले सकते हो। तो बच्चों, आपने इस पाठ में पढ़ा, यही सीखा कि स्वच्छता भारत का अभियान एक राष्ट्रीय स्तर का अभियान है, जिसका उद्देश्य साफ सफाई को बढ़ावा देना है। हम सबकी स्वच्छता पर यह कोशिश मानव श्रृंखला बनकर और विस्तार पा सकती है। हम सभी को मिलजुल करके स्वच्छता का ध्यान रखना है, जिससे यह अभियान सफल हो सके। महात्मा गांधी ने अपने आसपास के लोगों को स्वच्छता बनाए रखने संबंधी शिक्षा प्रदान किया और राष्ट्र को एक उत्कृष्ट संदेश भी दिया। उन्होंने स्वच्छ भारत का सपना देखा था, जिसके लिए वह चाहते थे कि भारत के सभी नागरिक एक साथ मिलें और देश को स्वच्छ बनाने के लिए काम करें। उनके इस स्वप्न को पूरा करने के लिए प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र नाथ नरेंद्र मोदी जी ने 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत की। इसके सफल कार्यान्वयन हेतु भारत के सभी नागरिकों से इस अभियान से जुड़ने की अपील की है। एक कदम स्वच्छता की ओर, यह पवित्र विचार हमें इस दिशा में आगे बढ़ने की प्रेरणा देता है। अंत में स्वच्छ भारत योगदान के कुछ नारे भी हैं जो हमेशा याद रखने हैं। हम सबका यही सपना, स्वच्छ भारत हो अपना, क्लीन इंडिया ग्रीन इंडिया। तो बच्चों, आपने इस पाठ में पढ़ा कि स्वच्छता कितनी ज़रूरी है और उसके महत्व क्या हैं। चलिए अब इस पाठ में आए कुछ कठिन शब्दों को हम पढ़ते हैं। अध्यापक, प्रधानाचार्य, स्थापना, सांस्कृतिक, प्रदर्शन, कार्यक्रम, समस्या, पुष्पगुच्छ, कलाकृतियाँ, आकर्षक, ज्ञानवर्धक, पोस्टर, प्रतियोगिता, महत्वपूर्ण, स्वच्छता, आवश्यक और क्षमा। अब इस पाठ में आए शब्द अर्थों को हम पढ़ना शुरू करते हैं। अंदाज, अंदाज का अर्थ है ढंग। संध्या, संध्या का अर्थ है श्याम, शाम। चयन यानी कि चुनना। सांस्कृतिक, संस्कृति से संबंधित। प्रदर्शन यानी करके दिखाना, प्रस्तुति। हल जिसका अर्थ है समाधान। योगदान जिसका अर्थ है सहयोग या मदद। पुष्पगुच्छ इसका अर्थ है गुलदस्ता या बुके। ज्ञानवर्धक यानी ज्ञान बढ़ाने वाले। अनुमति, अनुमति का अर्थ है आज्ञा। शुभ प्रभात यानी कि अच्छी सुबह। सज्जा, सज्जा का अर्थ है सजावट। झाड़ फानुस यानी शीशे के बने प्रकाश और सजावट के सामान। सजीव, सजीव का अर्थ है जीवित। स्वच्छता, स्वच्छता का अर्थ है सफाई।
अब इस पाठ में आए कुछ बहुविकल्पीय प्रश्नों को हम पढ़ते हैं। पुष्प गुच्छ बनाकर कौन लाया? सलोनी, स्नेहा, संयम और भाविक। तो सही उत्तर है स्नेहा। भाविक ने झाड़ फानुस बनाना कहाँ से सीखा था? माँ से, अध्यापक जी से, हॉबी क्लासेस में, अपने मित्र से। तो बच्चों, सही उत्तर है हॉबी क्लासेस में। तीसरा है, सलोनी हमेशा किस प्रतियोगिता में भाग लेती है? रंगोली प्रतियोगिता, पोस्टर प्रतियोगिता, पेंटिंग प्रतियोगिता, पुष्प सज्जा प्रतियोगिता। तो सही उत्तर है रंगोली प्रतियोगिता। तो बच्चों, इस पाठ का, इस पाठ की रीडिंग आप सही उच्चारण के साथ करेंगे और इस पाठ में आए कठिन शब्दों को याद करेंगे। Thank you.